प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
चार मई शनिवार। पहला पाठ प्रेरित चरित अध्याय सोलह पद संख्या एक से दस तक। आप समुद्र पार कर मैकेडोनिया आइए और हमारी सहायता कीजिए। पौलुस देरबे और लिस्त्रा पहुँचा। वहाँ तिमोथी नामक एक शिष्य था जो ईसाई यहूदी माता तथा यूनानी पिता का पुत्र था। यहूदी माता तथा यूनानी पिता का पुत्र था। लिस्त्रा और इकोनिया के भाइयों में उसका अच्छा नाम था। पौलुस चाहता था कि वह यात्रा में उसका साथी बने। उस प्रदेश में रहने वाले यहूदियों के कारण उसके तिमोथी का खतना कराया, क्योंकि सब जानते थे कि उसका पिता यूनानी है। वे नगर-नगर जाकर यरूशलेम में प्रेरितों तथा पुरोहितों द्वारा किए हुए निर्णय सुनाते तथा उनका पालन का आदेश देते थे। इस प्रकार कलीसियाओं का विश्वास दृढ़ होता जा रहा था और उनकी संख्या दिन-दिन बढ़ रही थी। जब पवित्र आत्मा उन्हें एशिया में वचन का प्रचार करने से मना किया तो उन्होंने फ्रीजिया तथा गलातिया का दौरा किया। मिसिया के सीमांतों पर पहुंचकर वे बिथुनिया जाने की तैयारी कर रहे थे कि यीशु के आत्मा ने उन्हें अनुमति नहीं दी, इसलिए वे मिसिया पार कर त्रोआस आए।
वहाँ पौलुस ने रात को एक दिव्य दर्शन देखा। एक मैकेडोनी उसके सामने खड़ा होकर यह निवेदन कर रहा था, आप समुद्र पार कर मैकेडोनिया आइए और हमारी सहायता कीजिए। इस दर्शन के बाद हम यह समझकर तुरंत मैकेडोनिया जाने का अवसर ढूँढने लगे कि ईश्वर ने वहाँ सुसमाचार का प्रचार करने के लिए हमें बुलाया है। यह प्रभु की वाणी है।
संत योहन के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 15 वाक्य संख्या 18 से लेकर 21 तक। यीशु ने अपने शिष्यों से कहा, यदि संसार तुम लोगों से बैर करे तो याद रखो कि तुमसे पहले उसने मुझसे बैर किया। यदि तुम संसार के होते तो संसार तुम्हें अपना समझकर प्यार करता, परंतु तुम संसार के नहीं हो, क्योंकि मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया है, इसलिए संसार तुमसे बैर करता है। मैंने तुमसे जो बात कही उसे याद रखो। सेवक अपने स्वामी से बड़ा नहीं होता। यदि उन्होंने मुझे सताया है तो वे तुम्हें भी सताएँगे। यदि उन्होंने मेरी शिक्षा का पालन किया है तो वे तुम्हारी शिक्षा का भी पालन करेंगे। वे यह सब मेरे नाम के कारण तुम लोगों के साथ करेंगे, क्योंकि जिसने मुझे भेजा है वे उसे नहीं जानते। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज का पहला पाठ प्रेरित चरित्र से लिया गया है, जहां पर हम लोग संत पौलुस के दूसरे मिशन यात्रा के बारे में पढ़ते हैं। और इस मिशन यात्रा में पौलुस अपने साथ सिलस को लेकर जाते हैं, एक मिशन साथी के रूप में, और देरबे से होते हुए वे दोनों लुस्त्रा पहुंचते हैं और एक नए साथी से उनकी मुलाकात होती है। वहां वे 20 वर्षीय तिमोथी से मुलाकात करते हैं, जो संभवतः एक अच्छा इंसान था। न केवल वो एक अच्छा इंसान था, बल्कि उनके व्यवहार और उनका जीवन सादगीपूर्ण था। उनका संहिता के प्रति अच्छी जानकारी थी और इब्रानी और यूनानी भाषा के अच्छे ज्ञाता थे। और इन सब होने के नाते संत पौलुस अपनी अगली यात्रा के लिए वह उसका चुनाव कर लेता है कि वह यात्रा में उसका साथ दे, क्योंकि तिमोथी की माँ ईसाई यहूदी थी और उसका पिता यूनानी था। इसलिए अपने साथी बनाने से पहले वह संहिता को पूरा करता है। वह तिमोथी का खतना करता है और उसे यहूदी संप्रदाय में सम्मिलित करता है और इस तरह से तिमोथी अपनी माता की भांति ईसाई यहूदी बन जाती है। और इस तरह से हम इस पाठ में देखते हैं कि संत पौलुस दो चीज़ों को अपने जीवन में बखूबी निभाते हैं और इस बात का वे ध्यान रखते हैं। सबसे पहली बात है कि संत पौलुस संहिता का पालन करते हैं और संहिता का पालन करते हुए वह तिमोथी को यहूदी धर्म स्वीकार करने के लिए योग्य बनाते हैं और उसकी योग्यता यह होती है कि यहूदी ईसाई बनने के बाद वह संत पौलुस की यात्रा में उनका साथ देता है। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि संत पौलुस पवित्र आत्मा से संचालित जीवन को व्यतीत करता है। हम देखते हैं कि जहां कहीं भी पवित्र आत्मा उनका अनुगमन करती है, उन्हें जाकर सुसमाचार का प्रचार करने के लिए प्रेरित करती है, वे वहां जाते हैं और सुसमाचार का प्रचार करते हैं और जहां पर आत्मा उन्हें रोकती है वे रुक जाते हैं। पूरी तरह से वे पवित्र आत्मा के अधीन अपने जीवन को बिताते हैं। इसका परिणाम हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग संत पौलुस की बातों को सुनकर यीशु को अपने जीवन में स्वीकार करते हैं। हम पाठ में पढ़ते हैं, पौलुस चाहता था कि वह यात्रा में उसका साथी बने। उस प्रदेश में रहने वाले यहूदियों के कारण उसने तिमोथी का खतना कराया, क्योंकि सब जानते थे कि उसका पिता यूनानी है। वे नगर नगर जाकर यरूशलेम में प्रेरितों तथा पुरोहितों द्वारा किए हुए निर्णय सुनाते तथा उनके पालन का आदेश देते थे। आगे पौलुस कहते हैं, इस प्रकार कलीसिया का विश्वास दृढ़ होता जा रहा था और उनकी संख्या दिन दिन बढ़ती जा रही थी, क्योंकि वह संहिता के अधीन, पवित्र आत्मा के अधीन अपने जीवन को व्यतीत कर रहा था। हम अगले भाग में देखते हैं कि किस प्रकार से संत पौलुस आत्मा के अधीन अपने जीवन को व्यतीत करता है। जब पवित्र आत्मा ने उन्हें एशिया में वचन का प्रसार करने से मना किया तो उन्होंने फ्रीजिया तथा गलातिया का दौरा किया। हम देखते हैं कि जब पवित्र आत्मा उन्हें मना करता है तो संत पौलुस उस प्रांत को नहीं जाते हैं और दूसरे क्षेत्र में जाकर Ishvachan का प्रचार प्रसार करते हैं। आगे पढ़ते हैं, मिसिया के सीमांतों पर पहुंचकर जब बिथिनिया जाने की तैयारी कर रहे थे कि यीशु के आत्मा ने उन्हें अनुमति नहीं दी, इसलिए वे मिसिया पार त्रोआस गए। वहां पौलुस ने रात को एक दिव्य दर्शन देखा। एक मकेदोनी उनके सामने खड़ा होकर यह निवेदन कर रहा था, आप समुद्र पार कर मकेदोनिया आइए और हमारी सहायता कीजिए। इस दर्शन के बाद हम यह समझकर तुरंत मकेदोनिया जाने का अवसर ढूंढने लगे कि ईश्वर ने वहां सुसमाचार का प्रचार करने के लिए हमें बुलाया है। पवित्र आत्मा का संचालन इस तरह से होता है कि उन्हें स्वप्न में उन्हें कहाँ जाना है, कैसा करना है, इसकी सूचना मिल जाती थी और उसी के अनुसार संत पौलुस और उनके साथी अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते हैं और सुसमाचार का प्रचार प्रसार करते हैं। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, प्रभु के वचन को हमारे जीवन में आत्मसात करके उसी के भांति हमें हर एक दिन के जीवन में जीवन जीने की शक्ति मिलती है। और जब भी हम वचन को पढ़ते हैं, उन पर मनन चिंतन करते हैं, हमें आध्यात्मिक उन्नति प्राप्त होती है और उसी के अनुसार अपने आप के जीवन को जीने के लिए हमें साहस और धैर्य मिलता है। दूसरी ओर जब हम ईश्वर की योजना को समझने का प्रयास करते हैं कि ईश्वर की योजना मेरे जीवन में क्या हो सकती है, तब ईश्वर की आत्मा हमें प्रेरणा से भर देती है। हम ईश्वर की योजना को समझने लगते हैं और उसी के अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करने लगते हैं। लेकिन वहीं दूसरी ओर जब हम संहिता पर, वचन पर रहित जीवन जीते हैं और ईश्वर की योजना के अनुसार अपने जीवन को जीने नहीं लगते हैं, तो हमारे जीवन में बड़ा दुष्प्रभाव उभर कर आता है। और उसी प्रभाव के बारे में आज के सुसमाचार में प्रभु यीशु कहते हैं। प्रभु यीशु यहाँ पर साफ-साफ शब्दों में यह कहना चाहते हैं कि जो लोग ईश्वर की आत्मा से, ईश्वर के वचन से प्रेरणा पाकर अपने आप के जीवन को जीते हैं, उन्हें संसार में चुनौती मिलती है।
और इन चुनौतियों का सामना करने के लिए प्रभु हमसे कहते हैं कि मैंने तुमको संसार में से चुन लिया है। हम वचन में पढ़ते हैं, यीशु ने अपने शिष्यों से कहा, यदि संसार तुम लोगों से बैर करे तो याद रखो कि तुमसे पहले उसने मुझसे बैर किया। यदि तुम संसार के होते तो संसार तुम्हें अपना समझकर प्यार करता, परंतु तुम संसार के नहीं हो, क्योंकि मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया है। और यही हमारे लिए ईश्वरीय प्रेम का सबसे बड़ा प्रमाण है। यहाँ पर जब प्रभु यीशु संसार की बात कहते हैं तो ईश्वर के द्वारा बनाई हुई अद्भुत सृष्टि के विषय में नहीं कहते हैं। हम उत्पत्ति ग्रंथ में पढ़ते हैं जहाँ पर ईश्वर सारे प्रकृति की, पूरे मानव जाति की, पशु पक्षी की रचना करता है और वचन कहता है कि प्रभु को वो अच्छा लगा। वो प्रभु की महिमा के लिए है, प्रभु के यशोगान गाने के लिए है, इसलिए वो बुरा नहीं हो सकता है। यहाँ पर प्रभु के संसार का शाब्दिक अर्थ उन लोगों से है जो पापमय स्वभाव में अपने जीवन को बिताते हैं, जो ईश्वरीय योजना के अधीन नहीं बल्कि सांसारिक योजना के अधीन और उनके आवेश से अपने जीवन को बिताने लगते हैं। हम स्पष्ट शब्दों में कह सकते हैं, जो सांसारिकता का जीवन बिताते हैं उनको इंगित करते हुए प्रभु यीशु यहाँ पर संसार शब्द का प्रयोग करते हैं। और उन लोगों में से जो लोग ईश्वरीय योजना के अधीन अपने जीवन को बिताते हैं, प्रभु यीशु उन सबों को चुन लेते हैं। हम संत यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय 3 वाक्य संख्या 16 में पढ़ते हैं, जहां पर वचन कहता है, ईश्वर ने संसार को इतना प्यार किया कि उसने उनके लिए अपने इकलौते पुत्र को दे दिया। और यही बात को यहाँ पर प्रभु यीशु कहना चाहते हैं कि जो लोग प्रभु को स्वीकार करते हैं, प्रभु के अधीन अपने जीवन को बिताते हैं, पुत्र उन्हें अपनी ओर ले लेता है, अपने अधीन में ले लेता है। और जब ऐसा होता है तब हम संसार की चुनौतियों का सामना करने में समर्थ हो जाते हैं। हमारे जीवन में ईश्वरीय योजना पूरी होने लगती है। हम ईश्वर के शब्दों के अनुसार अपने जीवन को आगे बढ़ाते हैं। आगे हम वचन में पढ़ते हैं, मैंने तुमसे जो बात कही उसे याद रखो, सेवक अपने स्वामी से बड़ा नहीं होता। यदि उन्होंने मुझे सताया है तो वे भी तुम्हें सताएंगे।
यहाँ पर प्रभु यीशु हर एक क्रिस्तीय भाई बहनों को चेतावनी देते हैं, उन्हें आगाह करते हैं कि उनके जीवन में उनके विश्वास के द्वारा, प्रभु यीशु को स्वीकार करने के द्वारा संभवतः हर प्रकार की मुसीबतों और चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। भावी जीवन में होने वाले संकटों के विषय में प्रभु यीशु यहाँ पर अपनी बातों को रखते हैं और इसलिए हमें यह समझने की आवश्यकता है कि जब भी हमारे जीवन में कोई रुकावट आती है, बाधा आती है, संशय आती है, दिक्कतें आती हैं, मुसीबतें आती हैं, तो हमें यह जानना है कि हम ईश्वर के बेटे बेटियाँ हैं, ईश्वर के पुत्र पुत्रियाँ हैं और इन सभी कष्टों का सामना करने में प्रभु हमारा साथ देता है, हमें बल देता है, हमें धैर्य देता है और उसी धैर्य के साथ, साहस के साथ उन सभी चुनौतियों का सामना करना चाहिए। आगे वचन कहता है, यदि उन्होंने मेरी शिक्षा का पालन किया है तो वे तुम्हारी शिक्षा का भी पालन करेंगे। जो लोग भी प्रभु को स्वीकार करते हैं, जब हम प्रभु में बातों को उनके सामने रखते हैं तो वे उन्हें स्वीकार करेंगे, क्योंकि सबसे पहले उन्होंने प्रभु को स्वीकार किया है। आगे प्रभु कहते हैं, वे यह सब मेरे नाम के कारण तुम लोगों के साथ करेंगे, क्योंकि जिसने मुझे भेजा है वे उसे नहीं जानते। एक बार पुनः प्रभु यीशु हमारी भावी चिंताओं को, भावी कष्टों को आगाह करते हुए कहते हैं कि जो लोग पिता को नहीं समझे हैं वे तुम्हें भी नहीं समझ पाएँगे और संभवतः तुम्हें दुख और कष्टों का सामना करना पड़ेगा। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज के वचन को जब हम गौर से देखते हैं, उन पर मनन चिंतन करते हैं, तो हमें एक उत्साह प्राप्त होता है। एक और पौलुस, सिलास और तिमोथी जो सहिष्णुता पर निहित आत्मा से संचालित जीवन को जीते हुए प्रभु की योजना को अपने जीवन में साकार करते हैं, हर एक चुनौतियों का सामना करते हैं। ठीक वैसे ही जब भी हम प्रभु को अपने जीवन में लेकर आते हैं, प्रभु के वचनों को अपने जीवन में आत्मसात करते हैं, तो हमें भावी चिंताओं से, भावी दुख और कष्टों से निजात पाने का हमें मार्ग प्राप्त होता है और वही मार्ग को यहाँ पर प्रभु देते हैं। प्रभु का वचन कहता है, मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूँ। आइए उसी मार्ग में अपने जीवन को जीने के लिए, उसी सत्य को अपने जीवन में आत्मसात करने के लिए हम लोग प्रभु से बल मांगे, ताकि हम अपने दैनिक जीवन में अपने ख्रिस्ती जीवन को भली भांति जी सकें।
हे सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं प्रभु आज के सुंदर दिन के लिए, तुझसे मिले हुए हर एक वरदानों के लिए प्रभु धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद पिता हमें आत्मा का बल प्रदान करने के लिए जो हमारे जीवन को संचालित करता है, हमें तेरे मार्ग में ले चलता है। पिता, हम विशेष रूप से विश्वास का वरदान मांगते हैं कि विश्वास के द्वारा हम आत्मा से संचालित जीवन को जीने में समर्थ हो सकें। जब भी हमारे जीवन में कष्ट आए, दुख आए, विपत्ति आए, हम उनसे ना टूटे, बल्कि धैर्य से उनका सामना करते हुए एक ख्रिस्तीय जीवन का अच्छा उदाहरण दूसरे लोगों के सामने प्रकट कर सके। प्रभु, इस समय उन सभी भाई बहनों के लिए प्रार्थना करते हैं जो अविश्वास के कारण और अपने जीवन में भारी कष्टों और दुखों के कारण तुझसे दूर हो गए हैं। प्रभु, तू उन्हें भी स्पर्श करना, उन्हें अपने सानिध्य में वापस लाना, ताकि वे भी विश्वास के साथ अपने जीवन को आगे बढ़ा सकें। हम यह प्रार्थना करते हैं हमारे प्रभु ख्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।